हरहर महादेव चैबोलेनाथ नमस्कार मैं शादना पांडेव मागदर्शन पर आपका स्वागत करते हैं दोस्तों मैं बात करूँगी कि साम के समय कुछ ऐसे कार्य जो है होते हैं जिने नहीं करना चाहिए ऐसा कार्य यदि कर लेते हैं हम तो निश्चित रूप से ये कार्य हमारे जीवन को धीरे धीरे चौपट कर देते हैं देखे साम की महमा बताती हूँ आपको कि साम की जो वेला है वो गोधिली वेला कही जाती है गुदुली बेला इसलिए कही जाती है कि ऐसी मानता है कि जब स्री किषनल जी अपने गायों को लेकर के आते थे गायों के खूर से धूल उड़ती थी उनसे पूरी धूल फैल जाती थी चारो तरफ इसलिए इस समय का इसकाल का नाम वो गुदुली बेला पड़ गए अब एक सीज और आपको बताती हूँ कि तंत्र विद्या के अनुसार ऐसी मानेत है कि साम का समय जो होता है उस समय दिन और रात का मिलन होता है तो दिन रात का मिलन जैसे कि दिन में आप देखते हैं कि दिन में सात्वी का जो प्रयोग होते हैं पूजा पाठ त्यादी होते है जैसे ही साम का समय होता है वैसे नकारात्मक शक्तियां जागरित होती है इसको नोट कर लिए नकारात्मक शक्तियां जागरित होती है बस इसी लिए इस काल को थोड़ा सा ऐसा काल बताया गया है जिस काल में यदि हम पूजा पाट करते हैं कोई भजन करते हैं कोई मंत्र चला होती हैं वो जागरित अवस्था में होती है क्योंकि दिन के समय उनकी सक्ति छिण होती है जैसे ही अंधकार पाती है वैसे ही ये जागरित होना प्राड़म हो जाती है इसलिए तो सास्त्रों में कहा गया है कि आपको साम को दीपक जलाना जिसे आम बोलचाल की भासा में लोग सजवत बोलते, सजवत का अर्थ ये होता है कि साम को दीपक अपने मुखे दर्वाजे पे रखना, इससे होता क्या है कि जब नकायात्मक शक्तिया जागरित होती हैं, तो वो ये घूम कर देखती हैं कि किस घर में मैं अपना डेरा बनाओ, किस में मैं प्रवेज कर जाओ, तो दीपक का जो उजाला था, पहला उजाला वो मुखे दर्वाजे पे ही होता था, बस इसलिए होता था कि घर में नकारात्मक शक्तियों का प्रवीश हो न पाए, तो आपको तो सबसे पहला जो ये नियम है, वो ये कर ही देना है कि घर के मुखे दर्वाजे पे एक दीपक र परवाजे पर दोस्तों सरसों के तेल का दिपक अच्छा है बहुत अच्छा है सुमाना जाता है आप इसे जला सकते हैं तेल के तेल का भी जला सकते हैं गी का भी आपकी इच्छा हो तो जला सकते हैं अब बात कर लेते हैं कि कौन से वो कारे हैं जिन्हें नहीं करना चाहिए दोस्तों यदि आप इन कारियों का नियम मनाते हैं तो समझे कि निष्टित रूप से कहीं न कहीं आप परशानी के में भुषने वाले हैं, क्योकि यह चीज अ कि मेरी बताई हो नहीं है यह मैं outta आज नहीं आपको बता रहे हैं, यह घर में बड़े बिजुरुप होंगे तो ये चीज़े आपको समझा रहे होंगे, बता रहे होंगे, बस समस्या यह है कि हम आधुनिक हो गए हैं, इन बातों पर हम ध्यान नहीं देते हैं, हमें लगता है जब हमारे पास समय है हमें निकारियों को कर ले और कोई भी समस्या नहीं है, सबसे पहले चीज़ दोस्तों कि घ पकित्यादी चलाते होंगे, घर में यदि किसी भी स्थिति में हैं, आप तो एक सिस धियान रखे कि कोई आप से बाहर से दूद मांगने, दही मांगने, प्याज मांगने, यदि उस काल उस अवधी के दर आना जाता है, जो कोधिली विला होती है, प्रदोस काल होती है, साम का समय होता है यानि सूरज डूब रहा होते हैं उस काल में यदि ये तीन चीजे आप से कोई मांगने आ जाता है तो कदापी से मत दीजेगा आप इस चीजे को अब उनसे बोल देजे कि मैं बाद में खाली हो करके आपको पहुचा देती हूँ भेज देती हूँ तो ये काम आप कर सकते हैं उनको बाद में दे सकते हैं लेकिन उस काल के दोरान यदि आपने ये चीजे दी तो लक्षमी जाती है साक्षात लक्षमी जाती है इससको ध्यान देजेगा तो ये तीन चीजे फिर एक बार दोहरा दे रहे हूं दूत दही और प्याज कभी भी मत दीजेगा अगली चीज है दोस्तों कि साम के समय हमें जैसे कि खाना बनाने का काम आप कर सकते हैं पूजा पाट करने का काम कर सकते हैं लेकिन हम यदि साम को कंगी करना शुरू करें बाल जाड़ना शुरू करें या फि कि नकारात्मक सिक्तियों के प्रभाव से कब हमें नुकसान हो जाए हमें पता भी नहीं चलता है तो स्रिंगार करने वाला काम तो कदापी मत कीजेगा अब एक बात आती है कि बच्चे हमारे पढ़ रहे होते हैं होमवर्क कर रहे होते हैं और साम के समय जैसा कि बच्चों को स जहान रखिए वो काल सिर्फ और सिर्फ एक ही कारे करने के लिए होता है घर में पूजन, पाठ, मंत्र ये कारे करे तो बेहद उपयोगत होता है जैसे कि साम के समय यदि कोई मंत्र आप अपने घर के मोबाइल में टेप रिकार्डर में चला करके रखते थे तो इसका अगली चीज है कि यदि साम के समय कोई सो रहा है तो उसे सोने बिलकुल मत देजे कभी वीमार है या किसी समस्या में है एक दिन सो गए बात अलग है लेकिन आपने यदि इसको नियम बनाया हुआ है कि आपको सुर्य डूब जाते है तब आप जगते हैं तो ये काम बिलकु बारे साल के उपर के बच्चों पे या फिर बड़े लोगों पे लागू होती है लेकिन विशेष यह होता है कि बाल अवरिध रोगी पे ये सारे नियम लगते ही नहीं है तो इसको आप ध्यान रख लेजएगा लेकिन कोई सामाने स्वस्त ब्यक्ति है और साम की समय सो रहा अब अगली चीज है दोस्तों कि साम में कभी-कभी इस्त्रियां जो है कपड़े धोना बाट जाती है बहुत सारे प्रस्णा आते हैं कि मसीन में धोते हैं तो गुरुवार को धो सकते हैं या फिर तो मसीन क्या हुआ मसीन में भी तो अपकाम वही कर रहा है तो इसलिए भू तता हैं तो सूप को सामके समय चलाने यानी कि अनाजवगा घर साफ करना यह कारे सामके समय भूल कर न करें क्योंकि इससे द antibiag accent के द्वारा व्यक्तीес द्रिद 19 कौन रहना चाहेगा सभी सुक समर्दी के लिए मैनत करते हैं और सब पूजा पाठ आपने किये और ये गलत काम जो है उन पर ध्यान नहीं दिये तो ये तो बिल्कुल भी मत किजिए अब प्रशना आएगा कि खाना वगर बना सकते हैं तो जी खाना बना सकते हैं कपड़े है निसिद्ध है साम के समय ये सारे कारे नहीं करना चाहिए ये तो आपको पता ही होगा कि साम के समय जो है जाडू लगाना पोछा लगाना कूड़ा बाहर फेकना ये सारी चीजी एकदम मना है तो इसी तो एक दिन भी मत किजिएगा क्योंकि ये करने मात्र से ही अपने जो है कि कुछ गंदगी गिरा देते हैं ऐसी स्थिती आ जाती है कि आपको जाडू लगाना पड़े तो कोई कपड़ा ले लिजे कॉटन का और उससे साफ करके कूड़े को उठा देजे लेकि जाडू का प्रयोग मत किजिएगा इसका सीधा असर जो होता है वो आपकी जिन घरोग में जो है कि उजाला नहीं होता है वो अंधरे को ही अपना घर अपना प्रवेश स्थान मानती है इसलिए आपको साम को बताया जाता है कि अपने घरों के दर्वाजे खोलें और उन घर उन seizure वही दीपक जलाना सब में आउरका नहीं है दीपक तीन जगह ही जला जैसे घर का मंदिर हो गया, मुखे दर्वाजा हो गया, हुआ पे तो लेकिन सारे कमरे जिनने आप कभी नहीं जातے हैं, मतलब दिन के हर समय आपको काम नहीं लगता है, कभी कभार उनका काम लगता है, उनको भी सामको उनके दर्वाजे खोल दे, उनमें लाइड ज़रूर जलाएं तो ये काम जरूर रहे उसमें साम को उजाला जरूर रखे क्योंकि उजाला रखने से मालक्ष्मी का वास्तो होता ही होता है लेकिन घर में बहुत सारे शकारात्मक परिवर्तन होते हैं तो इन से जो को ध्यान रखे अब एक चीज़ और कहना चाहूंगे आपको कि कि यद्य वीडियो और अची लएगे तो आप इसको जो है सेर कर सकते हैं और लाइक तो जरूर कीज़ेगा क्योंकि आपके लाइक मुझे बहुत बड़ी प्रेड़ा देते हैं दोस्तों मुझे पता चलता है कि मेरे द्वारा बताई गई जो बाते हैं मेरे द्वारा तो ग परिवार का हिस्सा है तो इसको पालन कीजिए क्योंकि आपको जीवन में आगे बढ़ना है लाब लेना है तो लाभानवित होने के लिए आपको इन नियमों का पालन करना होगा उमिद करते हूं वीडियो फसंद आएगी धन्यवाद